हाई दोस्तों श्वागत है मेरे यूटूब चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको जेबरा ACSR कंड़क्टर के बारे में बताऊंगा जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब कर ले ताकि मैं जब बिने वीडियो दाओन सबसे पहले आप तक महunta चले दोस्तों वीडियो को स्टार करते हैं आज हम लोग देखें गे जेबरा तो जैसा कि इसकी सैज की बात की जाया तो कही कहीं पर आपको 400 nm भी मिलेगा बट मैंने हम पर साफ लिग दिया है 420 square mm तो बहुत लोगों का dot भी होगा तो tension वाली बात नहीं है 400 square mm भी सही है और 420 square mm भी सही है उसकी बात बात करें हम लोग कि इसमें aluminium के जो strand होते है एक piece को क्या बोलते है या आपके number of pieces दीख रहे हैं उसको बोलते है strand और जो आपका aluminium का strand होगा जैसे ये उपर का दीख रहा है ठीके, white tap का हलका white tap का ये silver करण का दीख रहा है तो वो आपका aluminium strand है वो कितने होते, number of strand इसके कितने होते 54, अगर आप इसको कौन किरिजेगा ये करके तो आपको total number of strand जो दीखेंगे aluminium का वो 54 दीखेंगे उसकी बाद अगर इसके अंदर वाले हिस्सा जो होता है, वो किसकी होती है steel की बनी होती, उसकी strand की बाद करेंगे तो 7 होता है, यहाँ पर figure में ज़्यादा दिख रहा है, बट यह आपका 7 होता है, आपको इसको याद रखना है तो यह जो है, आपको दिख रहें, बहुत सारे हैं, बट यह बहुत सारे नहीं होगे, क्योंकि यह figure दिया यह इसका जेबरा का नहीं है, बट आपको याद रखने, number of steel strand सिर्फ 7 होते हैं, हाँ पर बहुत सारे हैं, साथ से ज़्यादा भी है, तो 7 number of steel strand होते हैं, और 54 aluminium strand होते हैं, अगर एक strand की डाया बात की जाएं, चाहे वो steel का हो चाहे aluminium का हो, तो उसका डाया कितना होगा 3.18 mm का होगा, उसके बाद हम लोग weight की बात करें, कि weight कितना होना चाहिए, तो weight की बात किया जाएं, अगर मेरे पास 1 km का zebra conductor है, तो उसका कितना weight होगा, 1621 kg पर km मैंने लिखा है, मतलब 1 km का अगर हमारे पास zebra conductor, तो उसका weight कितना होगा, 1621 kg होगा अब बात की जाए, ultimate breaking load की कितना, इसकी breaking load होगी तो आपका कितना होगा, 130.32 केन का, इसका ultimate breaking load होगा, अगर इसकी resistance की बात की जाए, जो इसके अंदर जो resistance पाया जाता है, वो कितना resistance होगा, तो resistance at 20 degrees Celsius पी बात की जाए, तो 0.06868 ohm पर km, मतलब 1 km conductor अगर हमारा है zebra conductor, तो कितने kg होगा 1621 kg, तो उस 1621 kg में, जो अगर ohms की बात की जाए, मतलब resistance की बात की जाए, तो आपका इतना वहाँ पर मौझूद रहता है, पहला ही से उसके बाद, current carrying capacity की बात की जाए, तो current carrying capacity जो है, 65 degree Celsius पे बात की जाए, तो 590 ampere होता है ठीक है दोस्तों, तो आपका यह चीज हमेशा याद रखेंगे कि कोई भी conductor हो उसको किस हिसाब से हम लोग select करते हैं, बहुत लोग सोचते हैं, 11000 में कौन सा conductor है, इस तरीके से नहीं करते हैं उसकी current carrying capacity के हिसाब से हम लोग कोई भी conductor को क्या करते है, select करते है तो अगर इसकी बात की जाए कि जिवरा conductor को कहां इस्तमाल करेंगे, कहां use करेंगे ठीके, तो इसकी rating के हिसाब से ही हम लोग कोई भी conductor को select करते हैं उसकी बाद अगर इसकी applications की बात की जाए तो यहां पर जातर 220 kv की जहां भी line होगी मतलब transmission line, यहां पर high voltage line होती है, मतलब 220 kv की जहां पर भी line मुझे transmit कराना होता है वहां पर जो है, आपको कौन सा conductor यूज करते हैं, जेबरा कंड़क्टर तो 220 kv के एकर कहीं पर line जा रही है तो वहां पर जो है आपका जेबरा कंड़क्टर का use होता है अगर दोस्तों मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें थैंक्यो फर वाचिंग वाइ मीडियो गुड लाइक एंड है वे नाइस डे